नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे mortons neuroma के बारे में। तो ये एक नर्व की स्वेलिंग होती है आपके forefoot के बॉल में नीचे, पैर के नीचे। ये यूजुअली थर्ड और फोर्थ टोस के बीच में होती है, थर्ड वेब स्पेस में। तो ये जब नर्व स्वेल हो जाती है थर्ड और फोर्थ मेटाटार्सल के नीचे, तो ऐसे लगता है कि आप कोई पत्थर पे चल रहे हो या मोजा फोल्ड हो गया और इरिटेशन होती है। जैसे ये बीमारी बढ़ती है तो पेन बढ़ने लगता है और पैरेस्थीसिया जैसे मूंगी आने लगती है थर्ड और फोर्थ टो में। कभी-कभी नम हो जाता है सोल का एरिया उस एरिया में थर्ड फोर्थ टो के पास। और ये यूजुअली टाइट फुटवेयर डालने से बढ़ता है या लेडीज़ जो हील डालती है उनमें बढ़ता है। और ये अक्सर middle aged women में देखा गया है जो ज़्यादा टाइट शूज़ और हील वाले शूज़ डालते हैं। मेल पेशेंट्स में भी देखा गया है, लेकिन औरतों में ज़्यादा कॉमन है जो टाइट शूज़ डालते हैं। जो हार्ड सरफेस पे नंगे पैर चलते हैं उनमें भी कभी-कभी ये देखा गया है। तो mortons neuroma होता क्या है? अगर आप पोस्टीरियर टिबियल नर्व देखें जो टार्सल टनल से होके जाती है, तो वो तीन ब्रांचेस देती है। कैल्केनियल ब्रांच जो एड़ी की तरफ जाती है, एक लैटरल प्लांटर ब्रांच जो फिफ्थ टो की तरफ नीचे सोल से जाती है, और मीडियल प्लांटर ब्रांच। तो ये जो मीडियल प्लांटर ब्रांच है ये डिजिटल नर्व्स देते हैं to the four to the toes. तो जो थर्ड और फोर्थ टो के बीच में एक एक्सेसरी नर्व भी आती है जो इसे ज्वाइन करती है, और ये नर्व दूसरे डिजिटल नर्व से थोड़ी थिक होती है, उसी लिए ये प्रेशर के लिए ज़्यादा सेंसिटिव होती है और यहाँ स्वेलिंग ज़्यादा, NEUROMA यहाँ बनने का चांस ज़्यादा होता है। कभी कभार NEUROMA फोर्थ वेब स्पेस में भी देखा गया है, लेकिन ये टेन टू फिफ्टीन परसेंट है, majority third fourth web space के बीच में देखा गया है। तो ये नर्व प्रेशर और इरिटेशन के कारण एनलार्ज हो जाती है, बढ़ जाती है, पेरीन्यूरल फाइब्रोसिस हो जाता है और ये बहुत पेनफुल हो जाता है। तो पेन इसका जो होता है यूजुअली पैर के नीचे के बाजू होता है, थर्ड फोर्थ वेब स्पेस के पास। ये चलने से ज़्यादा होता है या नैरो शूज़ और हील वाले शूज़ से ज़्यादा होता है। अगर आप जूता निकाल के पैर को मसाज करें तो आहिस्ते आहिस्ते पेन कम हो जाता है।
तो जब डॉक्टर के पास आते हैं पेशेंट तो हम एक पेन देते हैं, उनको बताते हैं मार्क करें, क्योंकि पेन ज़्यादा जगह पे भी हो सकती है लेकिन पिन पॉइंट एक जगह पे ही होती है। तो पेशेंट अगर थर्ड और फोर्थ वेब स्पेस के नीचे या बीच में ऊपर के बाजू पॉइंट आउट करे तो प्रोबेबिलिटी होती है कि mortons neuroma है। फिर आप फिजिकली चेक कर सकते हो। कभी-कभी आप फुट को जब स्क्वीज करते हो तो ये नर्व सडन पेन देती है। और एक चीज है जिसे maulderstest कहते हैं। अगर आप पैर को स्क्वीज करें और नीचे से थर्ड और फोर्थ वेब स्पेस के ऊपर आप थंब से प्रेशर दें तो कभी एक क्लिक फील होता है। ये साइन भी mortons neuroma का डायग्नोसिस दे सकता है। तो इसमें अगर फिर भी आपको डायग्नोसिस में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोकल एनेस्थेटिक इंजेक्ट कर सकते हो वहाँ, और अगर पेन चले जाता है तो ये mortons neuroma का डायग्नोसिस दे सकता है। ये अल्ट्रासाउंड या एमआरआई पे भी आपको दिख जाता है। अगर कंजर्वेटिव treatment फेल हो जाती है, जैसे rest, ice, steroid injection, change of footwear, wide footwear, तो फिर कभी-कभी हमें सर्जरी करना पड़ता है। सर्जरी करने के पहले कई सर्जन लोकल एनेस्थेटिक इंजेक्ट करते हैं NEUROMA के आजू-बाजू और कंफर्म करते हैं कि पेन चला जाता है लोकल इंजेक्शन से। फिर उन्हें एहसास होता है कि यही कारण है और फिर सर्जरी ऑफर करते हैं। सर्जरी आप पैर के नीचे से भी कर सकते हो और पैर के ऊपर से भी कर सकते हो, लेकिन नीचे से करने के बाद स्कार परेशान करता है चलने के टाइम। तो 90% सर्जन्स ऊपर से सर्जरी करते हैं। थर्ड और फोर्थ मेटाटार्सल के बीच में एक ट्रांसवर्स लिगामेंट होता है। जैसे ही आप वो ट्रांसवर्स लिगामेंट कट करोगे तो आपको NEUROMA दिखता है। काफ़ी जाड़ा होता है ये पेशेंट्स जो सिम्टोमेटिक होते हैं। तो ये NEUROMA काफ़ी प्रॉक्सिमल जाके एक्सरसाइज करना चाहिए, 2-3 सेंटीमीटर प्रॉक्सिमल जाके एक्सरसाइज करना चाहिए। और नर्व एंड को हम इंट्रिंसिक मसल्स में बरी कर देते हैं ताकि स्टंप NEUROMA ना हो, और फिर इसे हिस्टोपैथोलॉजी के लिए भेजते हैं for completion of the process. इसके बाद पेशेंट का थर्ड फोर्थ टो काफ़ी महीनों तक या थोड़े सालों तक नम रहता है, आहिस्ते आहिस्ते सेंसेशन आती है। लेकिन ये सब आपको पेशेंट को पहले ही काउंसिल करना चाहिए, लेकिन पेशेंट्स कंफर्टेबल हो जाते हैं।
तो इसके डिफरेंशियल डायग्नोसिस क्या है, थोड़ी चीज़ें और आपको ध्यान में रखनी चाहिए। वो है मेटाटार्सल स्ट्रेस फ्रैक्चर, मेटाटार्सैल्जिया और लंबोसेक्रल नर्व रूट इरिटेशन। तो ये सब रूल आउट करने के बाद, अल्ट्रासाउंड या एमआरआई करने के बाद, अगर आप डायग्नोसिस के बारे में सर्टन हैं और कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट फेल हो गई है तो आप सर्जरी करके न्यूरोमा को निकाल सकते हैं। तो आज का एपिसोड यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक बटन दबाइए, शेयर बटन दबाइए और मेरा एपिसोड देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.